नमस्कार। अभिव्यक्ति की आजादी, इसे लोगों ने इतना सीरियसली ले लिया है कि इसका हवाला देकर कुछ भी बोल दिया जाता है। तभी तो हिंदू देवी देवताओं का भी खुलकर मजाक उड़ाया जा रहा है। कभी शिवलिंग को फवारा बता दिया जाता है, कभी किसी और भगवान का खुल्लम खुल्ला मजाक उड़ता है। एक बार फिर यही हुआ है। एक पोस्टर के जरिए मां काली का घोर अपमान किया गया है। दरअसल kaali नाम की एक documentary फिल्म आजकल बहुत चर्चाओं में है। हाल ही में इसका एक पोस्टर रिलीज किया गया। इस पोस्टर में मां काली के अवतार में दिख रही कलाकार को सिगरेट का कश लेते हुए दिखाया गया है। जाहिर है इस तरह का पोस्टर सामने आया तो बवाल तो मचना ही था। खबर मिल रही है कि इस documentary को बनाने वाली इंडियन फिल्म मेकर लीना मणिमेकलई के खिलाफ यूपी पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। ये एफ I R सोमवार को दर्ज हुई। यूपी पुलिस ने फिल्म Director लीना के खिलाफ आपराधिक साजिश, पूजा स्थल पर अपराध और जानबूझकर धार्मिक भावनाओं को आहत करने के इरादे से शांति भंग करने के आरोप में एफ I R दर्ज की है। आपको बता दें, योगी आदित्यनाथ की पुलिस ने लीना के खिलाफ ये एफ I R लखनऊ के हजरतगंज थाने में दर्ज की है। उनके खिलाफ धारा एक सौ बीस बी, एक सौ पचास बी, दो सौ पचानवे ए, दो सौ अट्ठानवे, पांच सौ चार, पांच सौ पांच एक बी, पांच सौ पांच दो के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है। बता दें, दो जुलाई को लीना ने अपनी documentary फिल्म kaali का पोस्टर रिलीज किया था। अपनी documentary फिल्म का पोस्टर शेयर करने के साथ उन्होंने ये जानकारी भी दी थी कि उनके इस documentary को कनाडा फिल्म फेस्टिवल में लॉन्च किया गया है। फिल्म की रिलीज को लेकर मेकर्स भले ही एक्साइटेड दिख रहे हों, लेकिन लोगों के बीच इसको लेकर गुस्सा साफ दिख रहा है। हर आमो खास जिसकी भी नजर इस पर पड़ रही है वही इसकी आलोचना कर रहा है। जैसे पत्रकार शुभांकर मिश्रा ने लिखा, बोलने की आजादी, धार्मिक स्वतंत्रता, कला की आजादी के नाम पर कब तक उड़ाया जाएगा हिंदू धर्म और देवी देवताओं का अपमान? क्या भारत सरकार हिम्मत दिखाएगी? इसके साथ उन्होंने हैशटैग अरेस्ट लीना मणिमेकलई का इस्तेमाल भी किया। तो इसी तरीके से कुछ लीना का विरोध हो रहा है और सरकार से लीना को गिरफ्तार करने की मांग की जा रही है। जाहिर है आने वाले वक्त में लीना की मुश्किलें बढ़नी तय हैं। जिस तरह से मां काली का मजाक उड़ाया गया उसे लेकर आप क्या राय रखते हैं? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें।
नहीं है तो अलीना मणिमेकलाई के ऊपर केस भी डालना और ऐसा अपमानित अपमानित करना ये ये ठीक नहीं है, ये, ये गलती कर रहा है। तुरंत क्षमा मांगना, क्षमा मांग करके फिर वापस पोस्टर सही से करना, इस निर्देशन देने के लिए सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट करता हूं।